हॉस्पिटल में अगर आते हैं तो hospital में तो fees तो मेडिकल फीस बहुत ज़्यादा है।
Hello friends, welcome to Superman classes. So today we are going to discuss about part 2 of topic आहार एवं पोषण, that is Foods and Nutrients.
ये है। मैं फ़ोन से ही बात कर लेता हूँ, आपसे फ़ोन से ही बात करा देता हूँ।
So this is the part 2 and ये पार्ट 2 है। पार्ट 1 में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है।
फ़ोन फ़ोन अभी
उसमें हमने क्या डिस्कस किया है, फूड डिस्कस किया है, फूड चैन डिस्कस की है और न्यूट्रिएंट्स डिस्कस किए हैं।
अच्छा अच्छा।
न्यूट्रिएंट्स में हमने कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को पहले से ही पढ़ लिया है।
आप आ जाइए, तो उनको
अब हम पढ़ने जा रहे हैं
तो उनको उधर लॉकडाउन
फैट्स। आज हम पढ़ेंगे फैट्स, मिनरल्स एंड वाटर को पढ़ेंगे।
चलिए मैं उनको ले आऊँगा।
रिमेनिंग पार्ट है। अगर इसका आपने पार्ट टू, पार्ट वन अगर इसका नहीं देखा हो तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके पार्ट 1 देख सकते हैं। चलिए अब हम पढ़ते हैं फैट्स को। पार्ट 1 का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहाँ जाके इसका पार्ट 1 देख लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं देखा हो तो। तो हम पढ़ेंगे फैट्स, ठीक है। अब फैट्स क्या होता है? सी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को कोई भी प्रॉपर रेशो में नहीं, प्रॉपर रेशो में नहीं होता, उसका मिक्सचर को बोलते हैं फैट्स। अगर ये ratio one is to two is to one में होता है तो ये क्या हो जाता है, मैंने आपको पार्ट 1 के वीडियो में पहले ही बता दिया है, वो हो जाता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, फैट्स कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिला के होते हैं, पर इनका कोई प्रॉपर रेशियो में नहीं होता, ठीक है। अब जो 20 डिग्री सेल्सियस पे फैट्स जो होते हैं वो सॉलिड होते हैं, ठीक है। 20 डिग्री पे जो फैट्स होते हैं वो ठोस होते हैं, मतलब सॉलिड होते हैं। और अगर ये 20 डिग्री पे लिक्विड हैं तो इनको क्या बोलते हैं, ऑयल्स बोलते हैं फैट्स को ही, ठीक है। तो ये तो बात हो गई फैट्स की। अब आगे मैं बता देता हूँ आपको फैट्स के यूजेस क्या होते हैं। देखो, सबसे पहला यूज़ ये होता है, ये 20 से 30% एनर्जी प्रोवाइड करता है बॉडी को, ठीक है। तो ये सबसे इसका मेन फंक्शन है। 20 टू 30% बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है और 50 टू 70% क्या प्रोवाइड करता है बॉडी को एनर्जी, सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करता है। तो ये ध्यान रखिएगा, पार्ट 1 में मैंने बताया हुआ है, वो देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। ये अगर हमारा बॉडी फैट कम है तो बॉडी फैट अगर कम है तो स्किन हमारी रूखी हो जाती है, मतलब ड्राई हो जाती है, ठीक है। और इसका यूज़ क्या है, और ये हमारे बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल, ठीक है, बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। ये हमारी जो बोन्स होती है, बोन्स के ऊपर, बोन्स से ऊपर, बोन्स से ऊपर होता है और हमारे स्किन के नीचे होता है, तो ये हमारी बोन्स को भी बचाता है टूटने से, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई फैट्स के बारे में, ये इसके काम है। और, और मैं बता दूं आपको कि फैट्स कितने टाइप्स के होते हैं। अब टाइप्स हम देख लेते हैं। फैट्स दो तरीके के होते हैं, एक तो सैचुरेटेड फैट्स होते हैं और एक अनसैचुरेटेड फैट होते हैं। तो चलिए अनसैचुरेटेड फैट के बारे में हम पढ़ लेते हैं। अनसैचुरेटेड फैट्स वो होते हैं जो अच्छे फैट्स जिन्हें होते हैं, हेल्दी फैट्स जो होते हैं बॉडी के लिए, वो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं। ये फैट्स क्या करते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं, ठीक है। अब ये दो टाइप के फैट्स होते हैं। पहला फैट्स क्या होता है, पॉलीसैचुरेटेड। पॉलीसैचुरेटेड में ओमेगा थ्री फैट्स होते हैं, ओमेगा सिक्स होते हैं। ओमेगा थ्री फिश ऑयल से मिलता है और ओमेगा सिक्स फैट्स जो मिलता है हमें वो सोयाबीन ऑयल और ब्राज़ील नट्स और नट्स से मिलता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। अब अनसैचुरेटेड फैट्स में ही मोनोसैचुरेटेड फैट भी होते हैं, वो भी हेल्थी होते हैं हमारे बॉडी के लिए। किससे मिलते हैं हमें, जैसे बादाम, काजू, एवोकाडोज से मिलते हैं। तो ये सब अच्छे फैट्स होते हैं बॉडी के लिए। और ये फैट्स हमारे क्या हेल्प करते हैं, बॉडी वेट, अगर फैट्स हमारे ज़्यादा होगा तो बॉडी वेट भी हमारा ज़्यादा होगा, अगर फैट्स कम होगा तो हमारा बॉडी वेट भी कम हो जाता है और कुपोषण हो जाता है, ठीक है। अब चलते हैं सैचुरेटेड फैट के बारे में। सैचुरेटेड फैट वो होता है अनहेल्दी फैट होता है ये, मतलब ये फैट अच्छा नहीं होता, ये कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा देता है और कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने से क्या होता है, हमारा हार्ट खतरे में आ जाता है, मतलब हार्ट डिजीज़ होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। अब देखो, हाई ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा देता है, increase risk of risk of heart disease भी हो जाती है ये ज़्यादा खाने से। अब ये सैचुरेटेड फैट किस किस में होता है, देखो सबसे ज़्यादा होता है मीट में होता है, ये हमें नहीं खानी चाहिए। और ये होता है pasta, pizza, burger, samosa, kachori, इन सब में फैट होता है सैचुरेटेड, ये बॉडी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। और सैचुरेटेड फैट से ही ट्रांस फैट के बारे में भी सुना होगा, ट्रांस फैट ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है। ट्रांस फैट ये आर्टिफिशियल फैट्स होता है, तो कभी भी ट्रांस फैट वाली चीज़ नहीं लेनी चाहिए और हमें ये मीट, बर्गर, ब्रेड वगैरह नहीं खानी चाहिए, ये अनहेल्दी होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ा देता है। कोलेस्ट्रॉल भी पढ़ लेते हैं क्या होता है। देखो, cholesterol is a fat found in food, ये मैंने बता दिया आपको। कोलेस्ट्रॉल भी एक तरीके का फैट ही होता है, हमारे ब्लड में भी मिलता है, पर अगर इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो मैंने पहले भी बता दिया है हार्ट डिजीज़ का रिस्क बहुत बढ़ जाता है। तो इसलिए ये ध्यान रखिएगा, जो सैचुरेटेड फैट हैं वो हेल्दी फैट नहीं होते, अनसैचुरेटेड फैट्स बहुत अच्छे होते हैं बॉडी के लिए, तो ये ध्यान रखना है। ये फैट्स के बारे में मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है, इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा आपका एग्ज़ाम में। अब चलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक हमारा मिनरल्स पे। तो ये हमारा मिनरल्स, मिनरल्स क्या होते हैं? ये इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मतलब इनमें कार्बन नहीं होता, पहली बात। दूसरी बात ये होते हैं विटामिन्स की तरह ही होते हैं, बॉडी में बहुत थोड़ी सी नीड होती है, पर इनके होने से ये हमारे बॉडी को स्वस्थ रहने में, हेल्थी रहने में मदद करते हैं, हमारी बॉडी की ग्रोथ में भी मदद करते हैं और ये हमारी बॉडी को हेल्थी रखते हैं। तो मिनरल्स काफ़ी इसेंशियल्स हैं। अब मेन मिनरल कौन-कौन से हैं हमारे ह्यूमन बॉडी के लिए? Sodium, potassium, water, chloride, calcium, phosphate, sulphate, cobalt. Cobalt vitamin B twelve में होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मिनरल्स में आती है। अब मिनरल्स को डिटेल में पढ़ लेते हैं। देखो, आयरन क्यों इसेंशियल होता है? आयरन इसेंशियल होता है हेमोग्लोबिन के लिए। हेमोग्लोबिन हमारे ब्लड में होता है और उस हेमोग्लोबिन की मदद से हमारा ब्लड पूरी बॉडी में ऑक्सीजन पहुंचा पाता है। अगर हमारी बॉडी में आयरन की कमी हो जाएगी तो अनेमिया हो जाता है हमें, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कैल्शियम। कैल्शियम क्या काम आता है? कैल्शियम हमारी हड्डियों को और दांतों को मजबूत रखता है। कैल्शियम की कमी अगर हो गई तो हमारी हड्डियाँ मजबूत नहीं रहेगी, ठीक है। तो कैल्शियम बहुत ही इसेंशियल है। कैल्शियम विटामिन डी के साथ इसेंशियल होता है हमारे बोन्स और टीथ को मजबूत रखने के लिए, तो ये कैल्शियम की ज़रूरत है। और कैल्शियम ही जिंक के बारे में देख लेते हैं। जिंक अगर हमारी बॉडी में कम हो जाएगा तो हम मेंटल रिटार्ड, मतलब आदमी पागल हो सकता है, हमारी बॉडी ग्रोथ रुक सकती है। और ये जो बेस्ट फूड जिससे हम जिंक ले सकते हैं वो है lamb, beef, leafy greens, root vegetable such as potato, carrot, आलू, गोभी, जो पत्तेदार हमारी सब्जियां हैं उनसे और हम मीट से भी जिंक हमें प्राप्त हो जाता है।
तो ये जिंक के बारे में हो गया, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आयोडीन। आयोडीन के बारे में सबको पता होगा आपको। आयोडीन अगर हमारी बॉडी में कम होता है तो घेंघा मतलब गॉइटर डिजीज़ हो जाती है। और आयोडीन हमें किससे मिलता है? जो हम घर में साल्ट खाते हैं, मतलब नमक जो खाते हैं उससे आयोडीन मिल जाता है। हल्दी में भी आयोडीन बहुत ज़्यादा होता है, तो ये ध्यान रखिएगा आप। फ्लोराइड, फ्लोराइड भी हमारे शरीर में ज़रूरत है, किसके लिए? हमारे मजबूत दांतों के लिए। फ्लोराइड पानी में मिलता है और पानी में भी अगर ये ज़्यादा मात्रा में हो जाए तो हेयर लॉस वगैरह, स्किन डिजीज़ वगैरह हो जाती है। तो फ्लोराइड पानी में भी कम होना चाहिए, इतना ही होना चाहिए जितनी हमारी बॉडी को नीड हो। कॉपर के बारे में देख लेते हैं। Copper required for blood and nerve fibre development, मतलब हमारे खून और नर्व के फाइबर में डेवलपमेंट के लिए कॉपर इसेंशियल होता है। और ये किसमें हमें ड्राई फ्रूट्स में मिल जाता है, नट्स में, सी फूड में भी अवेलेबल होता है कॉपर, तो ये नीड है। फॉस्फोरस के बारे में देख लेते हैं। Phosphorus is needed for energy production, metabolism, healthy bone development. तो हमारी हड्डियों को मजबूती के लिए, हमारी हड्डियों के डेवलपमेंट के लिए, हमारे जो मेटाबॉलिज्म है उसको अच्छा रखने के लिए और एनर्जी की प्रोडक्शन के लिए फॉस्फोरस होना ज़रूरी है शरीर में। ये किस चीज़ों किस चीज़ों में मिल जाता है? ये हमें मिल्क में मिलता है, चीज़ में, डेयरी प्रोडक्ट में मिलेगा मतलब, और बीन्स में भी मिलता है। तो ये फॉस्फोरस है। नेक्स्ट चलते हैं पोटेशियम। पोटेशियम किस चीज़ के लिए काम में आता है? ये मसल कंट्रैक्शन के काम में आता है और नर्व फंक्शंस के लिए आता है मेनली। तो ये ध्यान रखिएगा, पोटेशियम इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम से पूछ लेते हैं। Orange juice, milk, cheese, whole grains और वेजिटेबल्स में मिलता है, मतलब नॉर्मल हमारी डाइट में ये पोटेशियम पूरा सफिशिएंट तरीके से मिल जाता है। एक चीज़ और होती है selenium for proper thyroid function के लिए सेलेनियम की ज़रूरत है और ये हमें कई टाइप के कैंसर से बचाता है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। ये मैंने बता दिया है आपको मिनरल्स के बारे में। अब चलते हैं हम वाटर के लिए कि वाटर क्या है। देखिए, वाटर सबसे पहले सेवेंटी टू एटी परसेंट शरीर में वाटर होता है, तो बहुत इसेंशियल है, लाइफ सेविंग है, बिना पानी के हम जी नहीं सकते, तो बहुत इसेंशियल न्यूट्रिएंट है। और जो भी बायोकेमिकल जो फंक्शन होते हैं हमारे बॉडी के, वो वाटर की हेल्प से ही होते हैं। वाटर का एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है और इसके रोल्स देख लेते हैं। It fills the spaces in and between cells. Cells जो हमारी बनी हुई होती है उनमें भी वाटर इसेंशियल होता है, मतलब वाटर से ही बनी होती है। और हेल्प, ये लार्ज मॉलिक्यूल्स जैसे प्रोटीन एंड ग्लाइकोजन के जो स्ट्रक्चर होते हैं उनमें भी हेल्प करता है। वाटर हमारा digestion, absorption, transportation, dissolving nutrients, elimination of waste products and thermoregulation, मतलब ये हमारा वाटर हमारा टेम्परेचर को भी कंट्रोल करता है बॉडी में। ये हमारे डाइजेशन में काम आता है, हमारे एक्सक्रीशन में काम आता है, मतलब जो भी हम मल बाहर निकालते हैं, एक्सक्रीट करते हैं, उसके लिए भी डाइजेशन। और ये हमारे किडनीज के होते हुए जो भी गंदगी होती है वो भी बाहर निकालता है हमारा यूरिन से। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है वाटर के फॉर्म्स। बस वाटर में इतना ही पढ़ना था जो मैंने आपको बता दिया है। ये हमारा पार्ट टू आहार एवं पोषण मतलब फूड एंड न्यूट्रिएंट्स का पार्ट टू कंप्लीट हो गया है। पार्ट थ्री में हम पढ़ेंगे विटामिन्स के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वीडियो विटामिन्स के बारे में मैं बनाऊंगा, वो आप देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस विटामिन से आते हैं। ये हमारा यहाँ तक का टॉपिक कवर हो गया है। पार्ट वन आज जिसने भी नहीं देखा हो वो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके पार्ट वन देख सकता है। पार्ट टू मैंने आपको बता ही दिया। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को सबको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा और ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें कोई डिफ़िकल्ट चीज़। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस ला सकूं। तो thank you अभी के लिए, bye bye, good day, have a nice time, see you soon in the next video which contains vitamins. Okay, bye bye. ये एक चीज़ रह गई है तो ये मैं बता देता हूँ आपको। सबसे पहले कैलोरी के बारे में देख लेते हैं। कैलोरी क्या होती है? जो भी हम फूड, जो भी हम भोजन करते हैं वो कितना हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है, फूड प्रोवाइड एनर्जी, तो उसे कैलोरी, कैलोरी बोलते हैं। ठीक है, कैलोरी क्या हो गई? जो भी फूड है हमारा वो कितनी एनर्जी प्रोवाइड करता है उसकी क्वांटिटी को नापने के लिए हमें कैलोरी का यूज़ करते हैं। तो ये देखिए अब चीज़, प्रोटीन कितना कैलोरी देता है हमें? Four point kilo calorie, four point one kilo calorie ऊर्जा एनर्जी देता है। कार्बोहाइड्रेट देता है फोर पॉइंट टू और फैट सबसे ज़्यादा देता है nine point two kilo calorie energy देता है। पर इससे कंफ्यूज ये नहीं होना है कि सबसे ज़्यादा अगर क्वेश्चन यही पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है बॉडी में, तो सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है कार्बोहाइड्रेट। ये जो मैंने एनर्जी बताई है ये एक ग्राम की एनर्जी बताई है, वन ग्राम पे। तो क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है, सबसे ज़्यादा एनर्जी कार्बोहाइड्रेट ही प्रोवाइड करते हैं, सेकंड नंबर पे फैट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। बट अगर एक ग्राम को हम बर्न करके कितनी एनर्जी प्रोवाइड कर सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। तो ठीक है गाइस, सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। Bye bye, thank you.